नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। साथियों, आज की इस वीडियो में यूपी भर्ती परीक्षा में पूछे जाने वाले hindi के सैंतीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूँ। साथियों, मैं आपको hindi के वही प्रश्न करा रहा हूँ जिनके यूपी भर्ती परीक्षा में पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना है। तो साथियों, आज के प्रैक्टिस सेट को पूरा करिएगा और प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आपको अपना स्कोर ईमानदारी के साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करना, बताना है कि आपने हमारे इस प्रैक्टिस सेट में कितने प्रश्न हैं जो सही किए और आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगा। अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर देना, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लेना और इस प्रैक्टिस सेट को आप अपने सभी दोस्तों का जरूर शेयर कर देना जो आपके साथ इस बार यूपी भर्ती परीक्षा 2024 में सफलता पा करके अपने माता-पिता का नाम रोशन करने के लिए दिन रात मेहनत करने में लगे हुए हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का अपना hindi के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये प्रैक्टिस सेट जो यूपी भर्ती परीक्षा में सबसे ज़्यादा इन प्रश्नों के पूछे जाने की संभावना है और कमेंट बॉक्स में आपको अपना स्कोर जरूर शेयर करना है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आप लोगों के सामने कि अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, निम्न में से इस वाक्य में प्रयुक्त काल बताइए। तो इनमें से कौन सा काल है ये आप लोगों को बताना है। बताओ फटाफट से प्रश्न संख्या एक का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसमें हो जाएगा सामान्य भूतकाल। क्या हो जाएगा? सामान्य भूतकाल हो जाएगा। तो प्रश्न संख्या जो एक का राइट आंसर है वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा फटाफट से प्रश्न संख्या दो है आपकी स्क्रीन पर कि कबीर जी की रचना निम्न में से किसमें संकलित हैं। तो किसमें संकलित हैं कबीर जी की रचना ये आपको बताना है। तो जो कबीर जी हैं इनकी जो रचना है वो बीजक में संकलित है। किसमें? बीजक में संकलित है। यानी प्रश्न संख्या तीन का जो राइट, तो दो का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा प्रश्न संख्या तीन है आपके सामने कि लोहे के चने चबाना निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस मुहावरे का उचित अर्थ दर्शाता है। तो बताना इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो लोहे के चने चबाना इस मुहावरे का जो उचित अर्थ होता है वो होता है बहुत कठिनाई का सामना करना। क्या? बहुत कठिनाई का सामना करना। प्रश्न संख्या तीन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिएगा, आप प्रश्न संख्या आप लोगों की स्क्रीन पर शो होने लगी है। प्रश्न संख्या चार के दिए गए विकल्पों में अनुकूलना का समानार्थी शब्द कौन सा है? बताओ कौन सा हो जाएगा अकुलाना का समानार्थी। तो अकुलाना का जो समानार्थी हो जाएगा वो हो जाएगा व्याकुलाना। क्या? व्याकुलाना। तो चार का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या पाँच है आप लोगों के सामने कि यह देखिए अरविंद से शिशु वृंद कैसे सो रहे, पंक्ति में अरविंद शब्द क्या है? तो बताओ क्या है ये अरविंद शब्द। प्रश्न संख्या पाँच का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जो अरविंद शब्द है ये एक उपमान है। क्या उपमान है? तो पाँच का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या छः आपके सामने कि जहाँ शब्दों के अर्थ से चमत्कार स्पष्ट हो वहाँ डॉट डॉट माना जाता है। तो वहाँ पर क्या माना जाता है? प्रश्न संख्या छः का आंसर आप बताइएगा। तो जहाँ शब्दों के अर्थ से चमत्कार स्पष्ट हो वहाँ पर प्रश्न अलंकार मान सॉरी अर्थालंकार माना जाता है। क्या अर्थालंकार माना जाता है? तो छः का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या सात है आपके सामने के डॉट डॉट खिड़की का शीशा तोड़ा है डॉट डॉट बता दे। बताओ प्रश्न संख्या सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चारों विकल्प आप लोगों के स्क्रीन पर शो हो रहे हैं। तो जिसने खिड़की का शीशा तोड़ा है वह बता दे, यानी सात का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या अब आप लोगों के सामने है, प्रश्न संख्या आठ है कि निम्नलिखित निम्न में से पुल्लिंग शब्द को पहचानिए। तो बताओ इनमें से कौन सा है जो पुल्लिंग शब्द है? तो अच्छा और अच्छी लगाने से आप लोग स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का पता लगा सकते हैं। तो अच्छा कपड़ा, क्या अच्छा कपड़ा ये एक पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। तो आठ का आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या नौ है आप लोगों के सामने कि आप निसंकोच चले जाओ, इस वाक्य की त्रुटि सुधारने के लिए निम्न में से किस वाक्य छांटिए। तो बताओ इसका कौन सा सही रूप हो जाएगा? बताओ प्रश्न संख्या नौ का। तो आप निसंकोच चले जाइएगा, क्या आप निसंकोच चले जाइए, यानी नौ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या अब आप लोगों के सामने है, प्रश्न संख्या है दस कि विशेषण की तीन अवस्थाएँ होती हैं, मूलावस्था, डॉट डॉट तथा डॉट डॉट। तो बताओ दो अवस्थाएँ और आपको बताना है कि इनमें से वो दो अवस्थाएँ कौन होती हैं। प्रश्न संख्या दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विशेषण की जो दो अवस्थाएँ रह गई हैं वो उत्तमावस्था और उत्तरावस्था, यानी जो ऑप्शन संख्या बी है, बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। दस का आंसर ऑप्शन संख्या बी हो जाएगा। चलिएगा प्रश्न संख्या अब आप लोगों के सामने है ग्यारह। ये दिए गए विकल्पों में से प्रचुर का विलोम शब्द कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा प्रचुर का विलोम शब्द, ये आपको बताना है। तो प्रचुर का जो विलोम शब्द होता है वो अल्प होता है। क्या? अल्प। ग्यारह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा प्रश्न संख्या अब आपके सामने है बारह कि निम्न में से बंधु शब्द का बहुवचन रूप कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा बंधु का बहुवचन, ये आपको बताना है। प्रश्न संख्या बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बंधु का जो बहुवचन होता है वो बंधु वर्ग होता है। बारह का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह है आपके सामने कि यहाँ लगभग कोई दो दर्जन के करीब संतरे हैं, इस वाक्य की अशुद्धि दूर करने के लिए निम्न में से सही वाक्य पहचानिए। तो कौन सा सही वाक्य हो जाएगा? प्रश्न संख्या तेरह का राइट आंसर। तो यहाँ लगभग दो दर्जन संतरे हैं, ये राइट हो जाएगा। तेरह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा प्रश्न संख्या चौदह है आपके सामने कि कोयल कि कोयले की दलाली में मुँह काला, इस वाक्य इस लोकोक्ति का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दर्शाता है? तो बताओ फटाफट से प्रश्न संख्या चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कोयले की दलाली में मुँह काला, इस लोकोक्ति का सही दर्शाता है बुरा कार्य बदनामी का कारण बनता है, यानी चौदह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चौदह का आंसर ऑप्शन संख्या ए। चलिएगा प्रश्न संख्या अब आपके सामने पंद्रह है कि निम्न में से सही जोड़ा चुनिए। तो बताओ इनमें से कौन सा हो जाएगा सही जोड़ा। प्रश्न संख्या पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक तरफ दिए गए लेखक, एक तरफ दिए गए उनकी रचनाएँ। तो चिदम्बरा ये सुमित्रानंदन पंत की, बाकी की ये सभी गलत हैं, ये आप समझ लीजिएगा। तो पंद्रह का आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
चलेगा। अगला प्रश्न है अब आपके सामने सोलह है कि Delhi dot dot Meerut dot dot दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान पूर्ण कीजिएगा। तो बताओ इसका रिक्त स्थान क्या हो जाएगा। तो दिल्ली, क्या दिल्ली से मेरठ की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है, यानी सोलह का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सोलह का आंसर ऑप्शन संख्या डी हो जाएगा। चलिएगा प्रश्न
आज हम बात करने वाले यूपीएसआई के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की बुक है और ये study GUIDE है। इसमें आपको hindi, रीजनिंग, मैथ, MOOL VIDHI मिल जाएगी और इस बुक में आपको चार सॉल्व पेपर 2021 के मिल जाएंगे और इस बुक में आपको बत्तीस सौ बहुविकल्पीय प्रश्न मिल जाएंगे। इसके साथ साथ चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, वो आप मार्केट से ले लीजिएगा। और इसके साथ अगर आप इस बुक को खरीदना चाहते हैं तो आपको लिंक वीडियो के DISCRIPTION में मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप इस बुक को खरीद सकते हैं। ये बुक है संपूर्ण यूपीएसआई भर्ती परीक्षा 2024 के लिए बनाए गए, तो आज ही जाइएगा मार्केट से इस बुक को लाइएगा और अपनी तैयारी को मजबूत बनाइएगा अगर आप यूपीएसआई भर्ती परीक्षा 2024 में सिलेक्ट होना चाहते हैं।
संख्या अब आपके सामने सत्रह है कि दिए गए विकल्पों में से उन्नत शब्द क्या दर्शाता है। तो बताओ उन्नत शब्द ये क्या दर्शाता है। तो जो उन्नत शब्द है ये एक विशेषण को दर्शाता है, यानी सत्रह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा प्रश्न संख्या अब आपके सामने अठारह है कि मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्र में बोली जाने आदि क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है। तो यहाँ पर कौन सी बोली जाती है? तो मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर, इसमें बोली जाती है ब्रज, ब्रज बोली बोली जाती है। यानी अठारह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या उन्नीस है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में भाल का समानार्थी शब्द कौन सा है। तो कौन सा है भाल का समानार्थी शब्द, ये आपको बताना है। तो भाल का समानार्थी शब्द होता है मस्तिष्क, क्या मस्तिष्क होता है। तो उन्नीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा प्रश्न संख्या इक्कीस है आपके सामने कि एक पंथ दो काज निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस लोकोक्ति का उचित अर्थ दर्शाता है। बताओ कौन सा उचित अर्थ दर्शाता है कि एक पंथ दो काज। तो इसका जो उचित अर्थ है वो है एक समय में दो कार्यों की सिद्धि। क्या? एक समय में दो कार्यों की सिद्धि, यानी बीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
चलेगा, प्रश्न संख्या अब आपके सामने है इक्कीस कि महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो कौन सा पुरस्कार मिला है महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए? तो इन्हें मिला है सक्सेरिया पुरस्कार। कौन? सक्सेरिया पुरस्कार, यानी इक्कीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, इक्कीस का ऑप्शन संख्या बी। चलेगा, प्रश्न संख्या बाईस है आपके सामने कि निम्न में से बुढ़िया का बहुवचन रूप पहचानिए। तो कौन सा हो जाएगा बुढ़िया का बहुवचन? तो बुढ़िया का बहुवचन होता है बुढ़िया। क्या? बुढ़िया। बाईस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, अब आपके सामने प्रश्न संख्या तेईस है कि दिए गए विकल्पों में से विकर्ण शब्द का विपरीतार्थी शब्द कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा विकर्ण का विपरीतार्थी? तो विकर्ण का विपरीतार्थी होता है एकत्र। क्या होता है? एकत्र। तो तेईस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, प्रश्न संख्या अब आपके सामने है सत्ताईस कि दिव्या और सौम्या में डॉट डॉट बड़ी है। तो कौन सा हो जाएगा इसमें इसका राइट आंसर? तो दिव्या और सौम्या में कौन बड़ी है? क्या कौन बड़ी है? यानी सत्ताईस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या सी इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, प्रश्न संख्या अट्ठाईस है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा प्रतिक्रिया का पर्यायवाची? प्रश्न संख्या अट्ठाईस का आंसर हम बताइए। फिर तो प्रत्युत्तर, क्या प्रत्युत्तर हो जाएगा? तो अट्ठाईस का आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, अट्ठाईस का ऑप्शन संख्या ए। चलिएगा, प्रश्न संख्या उनतीस है आपके सामने कि मेरी बहन उच्च शिक्षा डॉट डॉट ऑस्ट्रेलिया जा रही है, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करके वाक्य पूर्ण कीजिए। तो बताओ उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरी बहन उच्च शिक्षा के लिए, किसके लिए? उच्च शिक्षा के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रही है, यानी उनतीस का आंसर ऑप्शन संख्या डी इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या तीस है आपके सामने कि निम्न वाक्य किस भाग में त्रुटि है। वाक्य पढ़ लीजिएगा कि आधुनिक hindi के सबसे सशक्त कवयित्रियों में से एक होने के कारण उन्हें आधुनिक मीरा के नाम से जाना जाता है। तो बताओ कौन से भाग में त्रुटि है। प्रश्न संख्या तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो ये आधुनिक hindi के सबसे सशक्त कवयित्रियों, इसमें त्रुटि है क्योंकि ये गलत लिखा है। तो तीस का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। क्या? सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, प्रश्न संख्या अब आपके सामने इकतीस है कि निम्न में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। तो बताओ इनमें से कौन सा जो वाक्य है वो शुद्ध है। बताओ प्रश्न संख्या इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा। तो ओहो, क्या नहीं, ओहो नहीं, छी, क्या छी कितना घृणित दृश्य है। यानी इकतीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या आपके सामने बत्तीस है कि हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सारी जल गई, गए निशाचर भाग। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार व्यक्त किया गया है? तो बताओ प्रश्न संख्या बत्तीस में कौन सा अलंकार हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा अतिशयोक्ति अलंकार। कौन? अतिशयोक्ति अलंकार। बत्तीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तैंतीस है आपके सामने कि वेदों की संख्या कितनी है? तो कितनी है वेदों की संख्या? फटाफट से प्रश्न संख्या तैंतीस का आंसर बताइए। तो जो वेद है इनकी जो संख्या है वो है चार। कितनी है? चार है। तैंतीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, प्रश्न संख्या चौंतीस है आपके सामने कि दिए गए विकल्पों में से पवित्रता का विशेषण कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा पवित्रता का विशेषण? तो इसका विशेषण होता है पवित्र। क्या? पवित्र। चौंतीस का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा, अगला प्रश्न प्रश्न संख्या पैंतीस है आपके सामने कि चीर जोबो जोरी जोरे को न सने गंभीर को घटित ए ब्रज भानुजा वे हलधर के वीर। इन पंक्तियों में किस अलंकार का प्रयोग किया गया है? बताओ प्रश्न संख्या पैंतीस में कौन सा अलंकार है? तो इसमें श्लेष अलंकार। क्या है? श्लेष अलंकार है। पैंतीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, अगला प्रश्न प्रश्न संख्या छत्तीस है आपके सामने की साकेत महाकाव्य पर कवि मैथिलीशरण गुप्त को कौन सा पारितोषिक प्राप्त हुआ है? यानी इन्हें कौन सा जो है वो पुरस्कार मिला है साकेत के लिए? तो साकेत के लिए इन्हें मिला है मंगला प्रसाद अवार्ड। यानी छत्तीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। छत्तीस का आंसर ऑप्शन संख्या डी हो जाएगा।
चलेगा, प्रश्न संख्या अब आपके सामने है सैंतीस की आज हर कोई मानसिक रूप से बीमार दिखता है, इस वाक्य में हर कोई किस प्रकार का शब्द है? तो ये कैसा शब्द है? हर कोई। तो हर कोई जो शब्द है ये सदैव एक वचन है। सैंतीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, अगला प्रश्न प्रश्न संख्या आपके सामने है अड़तीस कि गांधी जी को राष्ट्रपिता कहा गया है, इस वाक्य में संज्ञा किससे किस रूप में परिवर्तित हो रही है? तो कौन से किस में रूप में परिवर्तित हो रही है बताओ। प्रश्न संख्या अड़तीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें जो संज्ञा है वो जातिवाचक से व्यक्तिवाचक के रूप में परिवर्तित हो रही है। अड़तीस का आंसर ऑप्शन संख्या ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, प्रश्न संख्या उनतालीस है आपके सामने कि निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द को पहचानिए। प्रश्न संख्या उनतालीस में आपको स्त्रीलिंग बताना है, बताओ फटाफट से कौन सा शब्द है जो स्त्रीलिंग है? तो अच्छी जुर्राब, क्या अच्छी जुर्राब ये एक स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा, यानी उनतालीस का आंसर ऑप्शन संख्या ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट प्रश्न है आज के इस प्रैक्टिस सेट का प्रश्न संख्या चालीस है कि निम्नलिखित में से धूर्त शब्द से संबंधित मुहावरा पहचानिए। तो इनमें से कौन सा हो जाएगा धूर्त शब्द से संबंधित मुहावरा? तो रंगा सियार, क्या रंगा सियार हो जाएगा। चालीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों, अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आया हो तो आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो तथा नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद मेरे प्यारे साथियों।